हेलो एवरीवन, ये इस लेक्चर सीरीज़ का लेक्चर नंबर फोर है, जिसमें कि हम some important chemical compounds and उनके यूजेस जो है वो हम पढ़ने वाले हैं। जैसे हिंदी में क्या कहते हैं, कुछ महत्वपूर्ण रासायनिक यौगिक। ठीक है, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। इनसे जनरली इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि जितने भी इंपॉर्टेंट केमिकल कंपाउंड्स हम पढ़ने वाले हैं, इनके जनरली फार्मूलाज आते हैं एग्जाम में। जैसा कि हमने सिक्सटीन एंड सेवनटीन का पेपर हमने सॉल्व किया है, तो उसको देखने से ये पता चलता है कि यहाँ इस टॉपिक से जनरली आपको फार्मूलाज पूछे जाएंगे, उनका कॉमन नेम दिया रहेगा, आपको उसके फार्मूलाज जो है लिखने रहेंगे, या फिर आपको इसके यूजेस जो है वो इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद रखना है। इससे भी क्वेश्चन जो है आपको पूछे जा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले देखिए, आप ये टॉपिक पढ़ने के पहले आप ये समझिए कि केमिकल कंपाउंड होता क्या है। केमिकल कंपाउंड अगर आप इसे एकदम इजी लैंग्वेज में समझें तो क्या होता है, a chemical compound is a chemical substance composed of many identical molecules composed of atom from more than one element held together by chemical bonds. जैसे हिंदी में अगर आप पढ़ेंगे तो क्या होता है, एक रासायनिक यौगिक रासायनिक पदार्थ है। मतलब आप इसे एकदम सिंपल लैंग्वेज में समझिए तो ये इस तरह से होगा कि कोई भी केमिकल कंपाउंड एक ऐसा पदार्थ है, एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि डिफरेंट एलिमेंट से मिलकर बनता है। अब एलिमेंट्स क्या होते हैं? एलिमेंट्स का मतलब होता है कि ऐसा सिंपल सब्सटेंस जिसको हम फर्दर ब्रेक नहीं कर सकते किसी केमिकल प्रोसेस से। जैसे ऑक्सीजन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, इसे हम फर्दर ब्रेक नहीं कर सकते, तो इसको हम क्या कहते हैं, एलिमेंट कहते हैं। जैसे अगर आप एक सीधा साधा एग्जाम्पल लें वाटर का, एच टू ओ का, तो उसमें क्या होता है कि ये हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से मिलकर बना है एच टू ओ। तो ये क्या हुआ, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन ये एलिमेंट्स हो गए जो कि केमिकल बॉन्ड्स की के द्वारा जुड़कर ये केमिकल कंपाउंड जो है वो फॉर्म करते हैं। आई होप आप लोग को समझ आ गया होगा कि केमिकल कंपाउंड क्या होता है। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट होता है, है the ratio of each element is usually expressed by a chemical formula. जितने भी केमिकल कंपाउंड होते हैं उनको हम एक केमिकल फार्मूला से रिप्रेजेंट करते हैं। केमिकल फार्मूला की हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है? हमें फार्मूला की इसलिए ज़रूरत पड़ती है ताकि रेशो बिटवीन ईच एलिमेंट, हर एलिमेंट के बीच रेशो कितना है वो हम रिप्रेजेंट कर सकें, वो चीज़ हम बता सकें। जैसे फॉर एग्जांपल अगर एच टू ओ ही है, अगर हम डायरेक्ट वाटर बोलते हैं तो इससे आपको समझ नहीं आएगा कि ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन के बीच रेशो कितना है। लेकिन अगर आप वहीं पे एच टू ओ लिखते हैं तो इससे हमें पता चल जाएगा कि हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन के बीच टू इज टू वन का रेशियो है। तो इस वजह से हमें केमिकल फार्मूला की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप इसे एकदम सिंपल वे में डिफाइन करें तो आप इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं, a substance that is made up of two और मोर एलिमेंट्स, मतलब कि दो या दो से अधिक एलिमेंट्स से मिलकर बनने वाला सब्सटेंस ही केमिकल कंपाउंड है। जैसे हिंदी में क्या कहेंगे कि ऐसा पदार्थ जो कि एक से अधिक तत्वों से मिलकर बना होता है उसे हम केमिकल कंपाउंड जो है कहते हैं। केमिकल कंपाउंड मतलब कि रासायनिक यौगिक। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं common name of chemical compounds. Common name क्या होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल कई सारे जैसे वॉशिंग सोडा हो गया, कॉस्टिक सोडा हो गया, उसके इनके केमिकल नेम्स अलग होते हैं और इनका कॉमन नेम जो होता है वो अलग होता है। अब जैसे देखिए for every chemical compounds there will be chemical name और scientific name and a common name. हर किसी केमिकल कंपाउंड का क्या होता है, एक कॉमन नेम होता है और एक उनका साइंटिफिक नेम होता है। साइंटिस्ट और chemist identify a particular chemical compound from its scientific name, but in general they are known from their common name. मतलब कि क्या होता है कि डे टू डे लाइफ में जैसे अगर हम फॉर एग्जांपल हम सॉल्ट को, जो नमक होता है, अगर हम उसे एन ए सी एल बोलेंगे तो ये काफ़ी ऑड लगेगा। तो इस हर किस इसी तरह क्या होता है कि हर किसी का एक कॉमन नेम होता है और एक उसका साइंटिफिक नेम होता है। इसी तरह से कई केमिकल कंपाउंड्स होते हैं जिनका कि पॉपुलर नेम अलग होता है, कॉमन नेम, और उनका साइंटिफिक नेम अलग होता है। तो इसके बारे में हम अभी आगे पढ़ने वाले हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है chemical formula. What is chemical formula? Chemical formula represents the ratio of atoms per element that makes up the chemical compound. Chemical formula क्या करता है, ये चीज़ ये रिप्रेजेंट करता है, ये दर्शाता है कि दो एलिमेंट्स के बीच रेशो जो है वो कितना है। अब ये जो केमिकल फार्मूला होता है उसमें क्या होता है, हम सिर्फ सिम्बॉल्स नहीं यूज़ करते, हम उसमें क्या करते हैं, जितने भी केमिकल कंपाउंड्स का हम रिप्रेजेंट करते हैं फार्मूला से, तो हम उसमें डॉट का यूज़ करते हैं, ब्रैकेट का यूज़ करते हैं, साइन का यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें भी हम उसमें यूज़ करते हैं। केमिकल फार्मूला और क्या रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट करता है ये कितने एटम से बना है और ये जो एटम्स है वो किस तरह से अरेंज है। ये होता है केमिकल फार्मूला का यूज़। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, काफ़ी सारे केमिकल कंपाउंड्स के बारे में पढ़ने वाले हैं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट जितने भी इंपॉर्टेंट हैं केमिकल कंपाउंड्स मैंने सबको इंक्लूड किया है। तो अगर आप, वैसे तो केमिकल कंपाउंड्स काफ़ी सारे होते हैं, बहुत ज़्यादा अमाउंट में होते हैं, अगर आप पहले इस वीडियो में जितने भी मेंशन किए हुए हैं उन्हें आप अच्छी तरह से याद कर लीजिए, ये काफ़ी सफिशेंट है। उसके बाद अगर आप पढ़ना चाहें तो आप अलग से ही पढ़ सकते हैं, बाकी इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट है मैंने सभी को इंक्लूड किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। सबसे पहले यहाँ पर देखिए कैल्शियम कार्बोनेट, आई होप आप सबको इसका फॉर्मूला याद होगा, सी ए सी ओ थ्री काफ़ी ईजी है। इसका यूज़ होता है non prescription drug for relief from acid indigestion, कभी भी एसिडिटी हो जाती है वगैरह तो इसकी जो दवाइयाँ होती हैं उसमें इसका यूज़ होता है। उसके बाद कैल्शियम सप्लीमेंट की तरह भी इसका यूज़ होता है। उसके बाद एन ए सी एल है, इसका फॉर्मूला भी काफ़ी ईजी है, सबको याद होगा आपको। ये फूड में यूज़ होता है, फूड प्रिजर्वेशन में यूज़ होता है, ठीक है। अब उसके बाद नेक्स्ट देखिए मीथेन, मीथेन, मीथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर और ये क्या है, फ्यूल की तरह इसे यूज़ करते हैं, इसे हम मार्श गैस भी कहते हैं। तो अगर आपको एग्जाम में पूछा जाता है मार्श गैस का फॉर्मूला बताइए तो आप डायरेक्ट बता सकते हैं सी एच फोर या फिर मीथेन होता है इसका साइंटिफिक नेम। अब उसके बाद देखिए एस्पिरिन, एस्पिरिन क्या होता है कि इसका formula C nine H eight O four. अगर आपने chemistry in everyday life class twelfth में पढ़ा होगा तो आपको याद होगा कि एस्पिरिन क्या होता है, एक पेन रिलीवर होता है। तो इसका भी आपको फॉर्मूला और इसका यूज़ जो है आपको याद होना चाहिए। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा इसके नाम से क्लियर है कि ये कुकिंग में यूज़ होता है, खाने में यूज़ होता है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, N A H C O three.
उसके बाद नेक्स्ट है एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड इसका फॉर्मूला आप सबको पता होगा, आप सबको C H three C O O H. और ये किस में पाया जाता है? ये विनेगर में पाया जाता है, एक्टिव इंग्रेडिएंट इन विनेगर। उसके बाद नेक्स्ट है प्रोपेन। प्रोपेन का फॉर्मूला क्या होता है? C three H eight. Prop जहाँ पे भी आ गया वहाँ पे मतलब होता है तीन कार्बन, ठीक है। तो तीन कार्बन, यहाँ पे सी थ्री एच एट इसका फॉर्मूला है। अब उसके बाद ये भी कुकिंग में यूज़ होता है। उसके बाद देखिए sodium carbonate N A two C O three, ये क्या होता है? वॉशिंग सोडा होता है। ये इंपॉर्टेंट है, जो जो इंपॉर्टेंट है उसे मैं मार्क करते जाऊंगी, आप उसे याद रखिए। जैसे for example baking soda important है यहाँ पर, और उसके बाद सोडियम कार्बोनेट मतलब कि वॉशिंग सोडा इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए फॉस्फोरिक एसिड, ये सोडा की तरह यूज़ होता है, फ्लेवर की तरह। अमोनिया, ये भी काफ़ी ईजी है, सबको इसका याद होगा फॉर्मूला एन एच थ्री। और ये फर्टिलाइज़र, फर्टिलाइज़र में काफ़ी इसका इंपॉर्टेंट रोल है और हाउस क्लीनर में ये यूज़ होता है। अब उसके बाद नेक्स्ट है एथिलीन ग्लाइकोल। एथिलीन ग्लाइकोल क्या होता है कि इसे एंटीफ्रीज की तरह यूज़ करते हैं और एथिलीन ग्लाइकोल का फॉर्मूला है C two H six O two. अब उसके बाद देखिए कैल्शियम कार्बोनेट, ये हम ऑलरेडी फर्स्ट नंबर पढ़ चुके हैं कि कैल्शियम कार्बोनेट मतलब कि सी ए सी ओ थ्री, इसे एंटी एसिड की तरह यूज़ करते हैं, यानी कि जब एसिडिटी होती है तो उसे यूज़ करते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए इथेनॉल। इथेनॉल क्या होता है? C two H five O H, तो इसे डिसइनफेक्टेंट की तरह यूज़ करते हैं और इसे कंजप्शन के लिए भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट है कार्बन डाइऑक्साइड, ये भी काफ़ी ईजी है, सी ओ टू, तो ये है carbonating agent in soda. Carbon dioxide के तो काफ़ी सारे यूजेस हैं, ये सबको आपको पता होगा। उसके बाद नेक्स्ट है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। हाइड्रोक्लोरिक मतलब कि एच सी एल, इसका क्या होता है, कहाँ कहाँ यूज़ होता है? बैटरीज में यूज़ होता है, बल्ब्स में यूज़ होता है, फायरवर्क्स में यूज़ होता है, ठीक है। और ये शुगर एंड जिलेटिन बनाने में भी यूज़ होता है। इसके बाद नेक्स्ट है sixteen number calcium oxide C A O. इसका क्या होता है कि गांव वगैरह में आपने देखा होगा घर को पेंट करने में इसका यूज़ होता है। तो less common in modern homes than in past, मतलब कि जो गांव वगैरह में होता है वहाँ पे ये यूज़ होता है। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे सुक्रोज है, ये भी कहाँ होता है? कुकिंग में यूज़ होता है, स्वीटनर की तरह यूज़ होता है। इसका ये फॉर्मूला आपको याद रखना है C twelve H twenty two O eleven. अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए पोटेशियम कार्बोनेट, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसे आप स्किप भी कर सकते हैं, के टू सी ओ थ्री। उसके बाद है प्लास्टर ऑफ पेरिस, मतलब कि C A S O four dot half S two O. तो ये आपको याद रखना है क्योंकि plaster of Paris and gypsum जो है वो सिक्सटीन और सेवनटीन में पूछा भी जा चुका है। अब इसके बाद इसका यूजेस कहाँ होता है? इसका यूजेस जनरल फ्रैक्चर्स वगैरह में होता है, आपने देखा होगा फ्रैक्चर वगैरह में प्लास्टर जो होता है उसमें इसी का यूज़ होता है। अब उसके बाद देखिए जिप्सम का यूज़ कहाँ होता है? वॉल में यूज़ होता है, प्लास्टर में यूज़ होता है, जॉइंट कंपाउंड मतलब जॉइंट्स में यूज़ होता है। जिप्सम क्या है? C S O four dot two H two O, तो ये भी आपको याद रखना है इसका फॉर्मूला। अब उसके बाद देखिए सोडियम बाइकार्बोनेट, इसे ही क्या कहते हैं? बेकिंग सोडा कहते हैं, इसे हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब उसके बाद देखिए sulphuric acid, sulphuric acid H two S O four, इसका यूज़ कहाँ होता है? बैटरीज में यूज़ होता है, लेड एसिड बैटरीज, अगर आपने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पढ़ी तो आपको पता होगा। अब उसके बाद देखिए हाइड्रोजन परऑक्साइड, इसे जनरली माउथ वॉश की तरह यूज़ करते हैं।
अब जब हम यहाँ पर 27 जो केमिकल कंपाउंड्स पढ़ने वाले हैं, इनका जनरली क्या होता है, इनसे आपको फॉर्मूला ही पूछा जाता है। फॉर्मूला आपको कॉमन नेम दिया रहेगा और आपके पास ऑप्शंस भी फॉर्मूलाज दिए होंगे जो कि फॉर्मूलाज आपको सही जो है वो बताना होता है। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आपको सबको याद रखना है। याद कैसे होगा, आप जितने एम सी क्यूज सॉल्व करेंगे उतने जल्दी आपको ये याद होगा। अब देखिए बेकिंग पाउडर, बेकिंग पाउडर हम पढ़ चुके हैं, N A H C O three, ठीक है।
नेक्स्ट है ब्लू विट्रल जो कि कॉपर सल्फेट होता है, इसका फॉर्मूला होता है C U S O four dot five H two O.
अब उसके बाद देखिए ब्लीचिंग पाउडर, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, calcium oxychloride C A O C L two. अब उसके बाद देखिए chloroform C H C L three, ये आपने मूवीज़ में भी देखा होगा, इससे क्या करते हैं, बेहोश करते हैं। अब उसके बाद देखिए चौक, चौक मतलब कि मार्बल किससे बना होता है, C A C O three calcium carbonate. Caustic soda ये काफ़ी कॉमन है, काफ़ी ईजी है, ये है एन ए ओ एच मतलब कि सोडियम हाइड्रोक्साइड। उसके बाद नेक्स्ट है ड्राई आइस जो कि होता है solid carbon dioxide C O two. उसके बाद देखिए एप्सम, एप्सम होता है magnesium sulphate M G S O four. उसके बाद है कॉस्टिक पोटाश जो कि सोडियम हाइड्रोक्साइड पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होता है। उसके बाद है जिप्सम, ये हम पढ़ चुके हैं। ग्रीन विट्रोल, ग्रीन विट्रोल और ब्लू विट्रोल, इसके बाद एक वाइट विट्रोल आएगा, वो भी तीनों ही इंपॉर्टेंट है, तो आपको इसको याद रखना है। एफ ई एस ओ फोर होता है, ये फेरस सल्फेट। उसके बाद है हैवी वाटर, हैवी वाटर भी काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, तो इसका फॉर्मूला होता है डी टू ओ। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है acetic acid C S three C O H, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब उसके बाद देखिए सोडियम कार्बोनेट, इसे ही कहते हैं वॉशिंग सोडा कहते हैं, N A two C O three, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब उसके बाद देखिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसे क्या कहते हैं, स्लेक्ड लाइम कहते हैं, सी ए ओ एच ट्वाइस, ये बेस है। इसके बाद हम जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है सिर्फ उसको ही पढ़ेंगे, जैसे कि यहाँ पे प्लास्टर ऑफ पेरिस आपको याद रखना है। उसके बाद white vitriol Z N S O four dot seven H two O, जिसे जिंक सल्फेट कहते हैं। उसके बाद मार्श गैस, ये भी हम पढ़ चुके हैं। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है लाफिंग गैस एन टू ओ, ये भी कई एग्जाम में पूछा गया है लाफिंग गैस क्या होता है। उसके बाद वर्मिलियन, ठीक है, एच जी एस, जो हम सिंदूर जो घरों में यूज़ करते हैं, जो लेडीज़ यूज़ करती हैं, तो वो एच जी एस से बना होता है, तो ये भी आपको याद रखना है। टी एन टी मतलब कि ट्राई नाइट्रोटोलुइन, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे एक्सप्लोजिव की तरह यूज़ किया जाता है। तो ये सारे जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने और भी एक्स्ट्रा इसलिए मेंशन कर दिया है क्योंकि जब आपको ये पीडीएफ मिलेगा तो आप इसे पढ़ सकते हैं, क्योंकि आपको क्या है कि बहुत सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, क्योंकि एग्ज़ाम में कुछ भी आ सकता है, पर जितने इंपॉर्टेंट है वो मैं सब आपको कवर करा रही हूँ। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए ये सारे क्या है आपको टेबुलर फॉर्म में जो अभी हमने पढ़ा, तो ये आपको टेबुलर फॉर्म में यहाँ पे है, आप इसे देख सकते हैं।
अब यहाँ पर हम कुछ एम सी क्यूज सॉल्व करेंगे केमिकल कंपाउंड से रिलेटेड। तो चलिए वन बाय वन क्वेश्चंस को देखते हैं। What is the chemical formula of baking soda? I hope आप लोग को याद होगा बेकिंग सोडा का फॉर्मूला क्या होता है, sodium hydrogen carbonate. Option number A is the correct answer. अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है what is the chemical name formula for heavy water. ये भी हम पढ़ चुके हैं, इसका राइट आंसर आप लोग को पता होगा। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर टू, टी टू। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है what is the chemical formula of caustic soda. Caustic soda का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? तो ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है, एन ए ओ एच, मतलब कि ऑप्शन नंबर थ्री। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, what is the chemical formula of milk of magnesia. ठीक है, यहाँ पे मैग्नीशिया की बात की गई है, मतलब कि ये काफ़ी ईजी है, option number A M G O H twice. अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, acetic acid is found in which of the following. ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है, देखिए ऑप्शन नंबर ए विनेगर। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which, which is the chemical formula of washing soda. Washing soda का केमिकल फार्मूला क्या है? तो ये इसका आंसर क्या होगा, option number one N A two C O three. अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, which is the most common use of ammonia. Ammonia का मोस्ट कॉमन यूज़ क्या है इनमें से? तो अमोनिया का यूज़ जो है वो फर्टिलाइजर्स में किया जाता है, तो ये option number A is the correct answer. अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, what is the chemical formula for common salt. Common salt के लिए फॉर्मूला क्या होता है? तो ये हम शुरुआत में ही पढ़ चुके हैं, इसका आंसर है N A C L, option number one. अब इसके बाद देखिए, what is the carborundum. Carborundum का फॉर्मूला क्या होता है? इसका आंसर हो जाएगा सोडियम थायोसल्फेट, मतलब कि ऑप्शन नंबर टू। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, what is the chemical formula for plaster of Paris. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर है option number four, C A S O four dot half H two O. आप में से काफ़ी लोगों को भी कंफ्यूजन होता होगा कि प्लास्टर ऑफ पेरिस और जिप्सम का हम कैसे याद रखें कि जैसे यहाँ पे C S O four dot half H two है, वैसे ही वहाँ पे टू होता है। हाफ और टू में काफ़ी कंफ्यूजन होता है लोगों को कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का क्या होगा और जिप्सम का क्या होगा। तो आप कैसे याद रख सकते हैं, जैसे प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है ये थोड़ा बड़ा नेम है और जिप्सम जो है वो थोड़ा छोटा नेम है। तो आप क्या कर सकते हैं, एक्सचेंज, मतलब कि जिसका बड़ा नेम होगा उसका जो वहाँ पे, अ, जो डिजिट है वो छोटा होगा। जैसे प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या है, बड़ा है, तो इससे क्या हो जाएगा कि यहाँ पे जो, अ, नंबर है वो छोटा हो जाएगा। जैसे यहाँ पे हाफ हो जाएगा और जो जिप्सम है उसका नाम क्या है, छोटा है, तो यहाँ पे नंबर जो होगा वो बड़ा होगा, तो यहाँ पे टू। तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the chemical name of magnetite. इसका आंसर है option number A iron oxide. अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the chemical formula for laughing gas. Laughing gas का केमिकल फार्मूला क्या होता है, N two O. Option number A is the correct answer. Thank you everyone, इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा आप अपना फीडबैक comment सेक्शन में दे सकते हैं, और अगर आपको वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगे तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें, क्योंकि आप लोग का अगर रिस्पांस अच्छा रहेगा तो हम इसी तरह से आपके लिए कंटिन्यूस वीडियो जो है वो लाएंगे।